श्रीमत भागवतम में अगर हम देखेंगे तो भागवान के जन्म से पहले पूरे वरिंदावन को सजाया जाता है वरिंदावन अपनी चरम सीमा पर पहुँचता है यमुना जी भी शुद्ध हो जाती है संपूर्न कुंज अपने सुन्दर कुश्पो से सजजाती है और भागवान का स्वागत करती है तो हम उनके भक्त है हम चाहते हैं कि जब भगवान का जन्म हो तो हमारा मंदिर भी उसी व्रिंदावन के भाव में सजा हुआ हो